लोकसभा गडवाल गडवाल लोकसभाक्षेतर उत्रखंड के पाँच लोकसभाक्षेतरों में से एक है आजादी के बाद जब देश में पहली बार लोकसभा के चुनाव हुए तो उस गडवाल लोकसभा भी अस्तित्तु में आ चुका था इस सीट पर साल 1952 से 1977 तक लगातार कॉंग्रिस का कबजा रहा गड़वाल लोकसभाक्षेतर के अंतरगत कुल 14 विदानसभा सीटें आती हैं ये 14 सीटों पांच जिलों चमोली, गड़वाल, नैनिताल, रुद्र प्रियाग और टेहरी गड़वाल में फैली हुई है आईए आपको बताते हैं कि किस जिले की कौन सी विदानसभा सीटें गड़वाल लोकसभा के अंतरगत आती हैं जिला चमोली, विदानसभा, बद्रिनाथ, कणप्रियाग, थराली जिला गड़वाल, विदानसभा, चोबटाखाल, कोड़द्वार, लेंसडाउन, पोडी, शिरीनगर, यमकेशुवर जिला नैनिताल, विदानसभा रामनगर जिला रोद्र प्रियाग, विदानसभा केदारनाथ, रोद्र प्रियाग जिला टेहरी, गडवाल, विधान सभा, देव प्रियाग और नरिंदर नगर आपको बता दें कि 2017 में हुए विधान सभा चुनाव में बीजेपी ने इस लोकसभा क्षेत्र के 14 में से 13 सीटों पर जीत का परचम लहराया था जबकि मात्र केदरनाथ विधान सभा पर कॉंग्रिस का कबजा हुआ था इस बार होने वाले लोकसभा चुनाव में गडवाल में कुल मतदाताओ की संख्या 13,37,306 है जिसमें पुरुष मतदाताओ की संख्या 6,98,9,81, महिला मतदाताओ की संख्या 6,83,311 और ट्रांसजेंडर के कुल 14 मतदाता शामिल है कुबदादे के सीट पर 2014 के लोकसभा चुनाव में बीजेपी के भुवन चंद खंडूरी को जीत मिली थी लेकिन इस बार उनके बेटे मनीश खंडूरी ने पाला बदल दिया और देहरादून में कॉंग्रिस अध्यक्ष राहुल गांधी की मौजुदगी में कॉंग्रिस का हाथ थाम लिया है ऐसे में इस बार इस सीट पर मुकाबला दिल्चस्प होने वाला है अब एक नजर पिछले लोकसभा चुनाव के नतीजों पर डालें तो साल 2014 में इस सीट पर बीजेपी के भुवन चंद खंडूरी ने 4,05,690 वोट हासिल कर जीत का परचम लहराय था तो वहीं कॉंग्रेस के हरक सिंग रावत 2,21,164 वोट हासिल कर दूसरे स्थान पर रहे थे जबकि बहुजन समाज पार्टी के धीर सिंग को महज 9,250 वोट मिले थे और वो तीसरे स्थान पर रहे साल 2009 में हुए लोकसभा चुनाव पर नजर डालें तो कॉंग्रेस के सत्पाल महराज ने 2,36,949 वोट हासिल कर जीत का परचम लहराय था तो वहीं बीजेपी के तेजपाल सिंग रावत 2,19,552 वोट हासिल कर दूसरे स्थान पर रहे थे जबकि बीजेपी के राजीव आगा को महज 34,622 वोट मिले थे और वो तीसरे स्थान पर रहे थे साल 2004 में हुए लोकसभा चुनाव पर नजर डालें तो बीजेपी के भुवन चंदर खंडूरी ने 2,75,726 वोट हासिल कर जीत का परचम लहराय था तो वहीं कॉंग्रेस के तेजपाल सिंग रावत 2,6,764 वोट हासिल कर दूसरे स्थान पर थे जबकि बीजेपी के प्रोफेसर बीजेपी सिम्वाल को महज 10,410 वोट मिले थे और वो तीसरे स्थान पर थे ब्यूर रिपोर्ट पंजाब केसरी टीवी